Hello friend, welcome back to my channel. मैं हूं नीता और आपके अपने चैनल Ishita's creative corner पर आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है। तो गर्मी जो है तो बहुत तेज़ पड़ रही है, बिल्कुल तपती हुई गर्मी है। यदि हम 10 मिनट को भी बाहर निकलते हैं तो आप सोच सकते हैं कि हमारी बॉडी पर उसका कितना इफ़ेक्ट पड़ता है। इसी तरह हम देखते हैं कि हमारी जो प्लांट है जो कि काफ़ी सॉफ्ट होते हैं, कोमल होते हैं, तो इनको हम किस तरह से इस तपती हुई गर्मी में बिल्कुल फ्रेश और ग्रीन रखें। तो आज हम इस बारे में बात करेंगे और कुछ टिप्स आपको बताएँगे कि गर्मी के दिनों में हम अपने प्लांट्स को हरे भरे किस तरह से रखें और बिल्कुल फ्रेश ये किस तरह से रहें। जिस तरह से हमको कूलर, पंखा, एसी की ज़रूरत होती है गर्मियों के दिनों में, तो इसी तरह से हम अपने प्लांट्स को भी कुछ इस तरह से रखें जिसके कारण कि इनकी जो पत्ते वगैरह हैं तो वो जले नहीं, रूट्स वगैरह नहीं जलें और वो किस तरह से बिल्कुल फ्रेश रहें। तो आज हम इसी बारे में आपके साथ बात करेंगे। तो कुछ टिप्स हैं जो हम आपके साथ शेयर करेंगे। तो सबसे पहली चीज़ आपको बता दें कि गर्मी के दिनों में जो सनलाइट होती है तो बहुत तेज़ होती है, जिसके कारण कि इसमें जो पानी होता है तो हमको दोनों टाइम देना होता है, सुबह और शाम दोनों टाइम देना चाहिए, जिससे कि इसकी मिट्टी जो है तो वो मॉइस्ट बनी रहे, क्योंकि इतनी तेज़ धूप होती है जिसके कारण कि पानी वेपर बन के ख़त्म हो जाता है। और साथ में इनको शावर ज़रूर कराइए, ऊपर से पानी डालिए। एक तो ये ये काम करते हैं कि पत्तियों की डस्ट वगैरह जो है तो उसको तो अलग करते ही हैं, साथ में पत्तियां भी मॉइस्चर को लेती हैं, स्टेम मॉइस्चर लेता है, जिसके कारण कि इसमें काफ़ी समय तक ये मॉइस्चर इसमें बना रहता है। प्लांट को शावर जो है तो मॉर्निंग में ही कराएँ, क्योंकि इससे फंगस वगैरह नहीं लगती। यदि शाम को हम करते हैं तो इससे फंगस लगने का डर रहता है। इसके बाद करना है मल्चिंग। तो जो भी सूखे पत्ते हैं या फिर लकड़ी का बुरादा है, गन्ने के पत्ते हैं या भूसा वगैरह है, किसी से भी आप मल्चिंग कर सकते हैं। तो इधर पर देखिए जो भी रूखे सूखे पत्ते हैं, पीले पड़ गए हैं, गल गए हैं या जल गए हैं, तो इनको निकाल के अलग कर देना है। और प्लांट के चारों ओर मिट्टी पे इस तरह से आप पत्ते वगैरह या ईंट के टुकड़े हैं, इन सबको भी रख सकते हैं। इसके कारण जो मट्टी मिट्टी होती है तो वो काफ़ी समय तक उसमें गीलापन बना रहता है, क्योंकि गर्मी के दिनों में मिट्टी जो है तो काफ़ी जल्दी ड्राई हो जाती है। तो इस तरह से आप पत्ते वगैरह उसके किनारे पर रख सकते हैं। और इसके बाद आपको बता दें कि इस टाइम पे आप यदि लिक्विड फर्टिलाइज़र दे रहे हैं तो काफ़ी अच्छा होगा और ये आपको घर पे ही आराम से मिल जाएँगे। जैसे कि दाल चावल वगैरह हम फुलाते हैं तो उसका जो पानी होता है तो उसको भी हम अपने प्लांट में डाल सकते हैं। तो इससे क्या होता है कि इनको जो न्यूट्रिएंट्स हैं तो वो अपना मिलता रहता है और लिक्विड फर्टिलाइज़र इस टाइम पे काफ़ी अच्छा होता है डालने के लिए। तो देखिए हम जो भी हमारा दाल चावल होता है तो उसको फुला देते हैं और इस तरह से इसका जो पानी होता है तो उसको निकाल के और हम प्लांट की जड़ों में दे देते हैं। इसमें जो है तो प्लांट को काफ़ी ज़्यादा माइक्रो न्यूट्रिएंट्स जो हैं तो वो भी आ, मिल जाते हैं। और इस तरह से बस कुछ नहीं करना है और डायरेक्ट आपको जो भी आपके दाल चावल का पानी है तो उसको आप इस तरह से प्लांट में दे सकते हैं। तो ये जो लिक्विड फर्टिलाइज़र है तो ये हमारे प्लांट के लिए काफ़ी अच्छा होता है। आप देख सकते हैं कि हमारे सारे ही प्लांट जो हैं तो काफ़ी फ्रेश और अच्छे हैं। लेकिन हाँ, ये रबर प्लांट था, एक दिन के लिए ये हमारा धूप में छूट गया था, जिसके कारण कि इसकी लीव्स जो हैं तो कुछ जल गई। किचन से ही हमको दूसरा लिक्विड फर्टिलाइज़र भी मिल जाएगा, जो भी हमारे जो फ्रूट्स और वेजिटेबल्स के छिलके वगैरह होते हैं तो उनको इस तरह से आप इकट्ठा कर लीजिए और उसको पानी में फुला दीजिए। गर्मी के दिनों में इसको ज़्यादा टाइम तक नहीं फुलाना है, इसको ज़्यादा से ज़्यादा आठ से दस घंटे के लिए फुला दीजिए और बस इसके बाद इसमें फ्रेश वाटर जो है तो डाल के और इसके पानी को छान के हमको प्लांट में दे देना है। ठंड के दिनों में आप एक दिन भी इसको रख सकते हैं, लेकिन गर्मी के दिनों में इसको सिर्फ आप आठ से दस घंटे के लिए रखिए और इसको छान के इस तरह से सारे प्लांट में आप इसको दे सकते हैं। और जो आपके प्लांट हैं तो गर्मी के दिनों में आप कोशिश करिए कि मॉर्निंग में इसको दो से तीन घंटे की धूप दिखा दीजिए। और इधर पर देखिए कि प्लांट को ग्रुप में रखना है, यदि आप ग्रुप में रखते हैं तो इसे एक दूसरे का मॉइस्चर जो है तो वो प्लांट को मिलता रहता है। और साथ में जो छोटे प्लांटर होते हैं तो उनको बड़े प्लांट के नीचे रख दीजिए, जिसके कारण कि ये अच्छे से इनको मॉइस्चर मिलता रहेगा। तो देखिए कोशिश करिए कि इनको ग्रुप में ही आप रखें और बड़े प्लांट के नीचे आप अपने छोटे प्लांट को रखेंगे। और इधर पर देखिए ये रबर प्लांट था जो कि एक दिन के लिए हमसे धोखे से धूप में छूट गया था। तो आप देख सकते हैं कि किस तरह से इसकी लीव्स जो हैं तो पूरी तरह से जल गई हैं। तो सबसे पहला काम तो ये करना है कि इनकी जो लीव्स हैं तो इनको निकाल के अलग कर देना है और सिर्फ जो भी हमारे प्लांट हैं तो इनको सुबह की दो से तीन घंटे की धूप दिखा दीजिए। उस टाइम पे थोड़ी धूप हल्की होती है। और इसके बाद आप प्लांट को ऐसी जगह पर शिफ्ट करिए जहाँ पर कि ब्राइट लाइट तो हो लेकिन सनलाइट डायरेक्ट इन पे ना पड़े। अगर कोशिश करिए आपकी ग्रीन नेट जो है तो उनको भी आप लगा सकते हैं, जिसके कारण कि आपके प्लांट अच्छे से बने रहेंगे। हम कोशिश करते हैं क्योंकि जगह कम होने के कारण मॉर्निंग में इनको सुबह जो है तो बाहर निकाल देते हैं और फिर दो तीन घंटे जब इनमें धूप लग जाती है तो फिर इसके बाद हम अंदर रख लेते हैं, जहाँ पर ब्राइट लाइट तो रहती है लेकिन डायरेक्ट धूप इसमें नहीं रहती है। और जितने भी प्लांट्स हैं तो इनमें जो पीले पत्ते हैं जल गए हैं तो कोशिश करिए कि इनको निकाल के हमको अलग कर देना है। तो इस तरह से देखिए जहाँ जले होते हैं तो ये दूसरे अपने जो लीव्स हैं तो उनको भी ख़राब कर सकते हैं, इसलिए इनको तोड़ के आपको अलग कर देना है। तो इस तरह से यदि आप छोटी-छोटी चीज़ों को ध्यान रखते हैं तो आपके प्लांट्स जो हैं तो कभी भी ख़राब नहीं होंगे। इसके बाद आप अपने प्लांट में गुड़ाई ज़रूर करिए, क्योंकि मिट्टी जो है तो वो ठोस हो जाती है, जिसके कारण कि इसमें पानी जो है तो नीचे तक नहीं जा पाता है और रूट्स जो हैं तो काफ़ी ख़राब होने लगती हैं। तो इनको आप गुड़ाई कर दीजिए, जिससे कि एयर जो है तो रूट्स तक जाएगी और रूट्स जो है तो सांस आराम से ले सकेंगी। तो इस तरह से आप इनमें गुड़ाई करिए। और फिर अगला जो हम आपको बता दें कि यदि आप रूम में अपने प्लांट को रख रहे हैं तो कोशिश करिए कि एसी के नीचे कभी ना रखिए, क्योंकि एसी की जो एयर होती है तो उससे प्लांट जो है तो हमारे ख़राब होने का डर रहता है। और ख़ास तौर से वो प्लांट जो कि जिनके कि स्टेम या लीव्स जो होती हैं काफ़ी पतली होती है, जिनमें मॉइस्चर कम होता है, तो ऐसे प्लांट तो आप एसी के डायरेक्ट नीचे बिल्कुल ना रखिए। हाँ, जो जिनकी पत्तियाँ या स्टेम कुछ मोटे होते हैं, जैसे रबर प्लांट वगैरह होता है, जिनकी पत्तियों में मॉइस्चर पाया जाता है, तो इनको आप एसी वाले रूम में आराम से रख सकते हैं। लेकिन कोशिश करिए कि डायरेक्ट उसको भी आप एसी के नीचे बिल्कुल ना रखिए, इसके कारण हमारा प्लांट जो है तो वो ख़राब हो सकता है। तो चलिए अब बताना आपको है, बारी आपकी है कि आज के जो हमारे गार्डन से रिलेटेड टिप्स हैं, आपके प्लांट के लिए जो टिप्स हैं कि हम अपने प्लांट्स को गर्मियों में देखरेख किस तरह से करें, आपको कैसा लगा आज का वीडियो। यदि अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक, कमेंट, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। बेल बटन प्रेस करना बिल्कुल ना भूलिएगा, जिससे कि हमारे वीडियो की जो भी नोटिफिकेशन है तो वो सबसे पहले आप तक पहुंच जाएगी और आपको हम आ, हमारे जो वीडियो हैं तो वो पहले देखने को मिल जाएंगे। तो चलिए फिर मिलते हैं एक और नए इंटरेस्टिंग वीडियो में। Thank you.